वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दो लिस्ट दे रखी है, इन लिस्ट को आपको मैच कराना है, ठीक है। अब किसका किसके साथ में रिलेशन रहा है ये आपको यहाँ पर देखना है। सबसे पहले काल की बात करें तो ये आपकी शिव महादेव परांजे इनसे रिलेटेड है। बंगाली की बात करें तो बंगाली जो है आपका ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी से रिलेटेड है। सुधारक की बात करें तो ये आपका गोपाल कृष्ण गोखले और सोम प्रकाश की बात करें तो द्वारका नाथ विद्याभूषण इनसे ये रिलेटेड है। सो सही आंसर हमारा यहाँ पर क्या आएगा, 4123, ठीक है, 4123 will be the correct answer, option A जो होगा वो सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इसमें भी आपको यहाँ पर एक लिस्ट दे रखी है, नीचे कोड दिया हुआ है और यहाँ पर आपको उसको उसके साथ में जो है यहाँ पर बताना है कौन सा कोड सही होगा। तो सबसे पहले बात करें बॉम्बे क्रोनिकल, तो बॉम्बे क्रोनिकल से एसोसिएट रहे हैं आपके फिरोज शाह मेहता। कॉमन व्हील की बात करें तो कॉमन व्हील इससे रिलेशन किसका रहा है आपका, एनी बेसेंट का। लीडर की बात करें तो लीडर आपका ये मदन मोहन मालवीय और सर्च लाइट की बात करें तो सच्चिदानंद सिन्हा। तो इस तरीके से जो हमारा कोड आएगा ये क्या आएगा आपका three one two four, that will be the answer. Move on करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में आपको फिर यहाँ पर लिस्टिंग्स दे रखी हैं और नीचे आपको एक कोड दिया हुआ और आपको बताना है कि किसका किसके साथ में यहाँ पर मिलन होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अबुल कलाम आज़ाद की बात करते हैं तो अबुल कलाम आज़ाद और अल हिलाल, ये तो मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे से पता होगा। फिरोज शाह मेहता की बात करें तो ये आ जाएगा आपका बॉम्बे क्रोनिकल। एनी बेसेंट की बात करें तो एनी बेसेंट न्यू इंडिया या फिर यंग इंडिया, ये हमेशा कंफ्यूजन रहता है। सो देखो एक चीज़ याद रखना, महात्मा गांधी इतने बूढ़े होने के बाद भी जब डांडी मार्च करी थी उनने तो उसमें सबसे आगे वही थे और इतना तेज चल रहे थे कि उनको पकड़ पाना लगभग इम्पॉसिबल हो रहा था लोगों के लिए। एग्जैक्टली वैसे ही इतने सालों बाद जब राहुल गांधी ने अपनी पद पदयात्रा निकाली थी जो कश्मीर से लेके वो कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक चली थी, उसमें भी आपने इस चीज़ को महसूस करा होगा, अगर आपने थोड़ा बहुत ही फॉलो करा है तो मतलब वो बंदा बस चलता जा रहा है, बहुत तेज़ी से चलता जा रहा है, उसको पकड़ पाना मतलब लोगों के लिए बड़ा आ, मुश्किल हो रहा था, ठीक है। सो अब यहाँ पर आप देखो महात्मा गांधी इतने बुजुर्ग होने के बाद भी वो एकदम यंग थे। तो जब मैं कह रहा हूँ यंग एकदम, तो आपको हमेशा याद रहेगा कि भाई यंग इंडिया की बात हो रही है, ठीक है। एनी बेसेंट उनके साथ में
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
क्या जुड़ेगा आपका? न्यू इंडिया। तो इस तरीके से ये हमारा यहाँ पर जो कोड बन के आएगा, क्या आएगा आपका? Two one four three, two one four three will be the answer. इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला जो यहाँ पर क्वेश्चन है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ ये क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसने कौमी आवाज़ जो पत्र था इसको आरंभ किया था? ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं, ये जवाहरलाल नेहरू हैं, ये शौकत अली हैं, या फिर ये खली कुजमान हैं। कौन हैं जिनका रिलेशन आपका कौमी आवाज़ पत्र से था? तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? ऑप्शन बी, यानी कि जवाहरलाल नेहरू, इनका जो रिलेशन था वो कौमी आवाज़ पत्र से था। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है इनमें से कौन सा युग्म है जो कि सुमेलित नहीं है? नवजीवन, स्वराज, प्रभात, कौमी आवाज़। तो जैसे ही हमने कौमी आवाज़ को देखा, यहाँ पर लिखा हुआ है Abul Kalam Azad, that is entirely incorrect, it should be Pandit Nehru. ठीक है, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी। बाकी अगर हम बात करें नवजीवन की तो Mahatma Gandhi, Swaraj, T Prakasam, Prabhat, N C Kelkar, ये तीनों यहाँ पर करेक्ट हैं। इसके बाद नेक्स्ट की हम बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा सुमेलित है, दैट मीन्स तीन इनकरेक्ट हैं और एक यहाँ पर करेक्ट है। महात्मा गांधी मूक नायक एकदम गलत है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा मूक नायक किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी, आ, उनका नाम बताना है। बाल गंगाधर तिलक यंग इंडिया, ये तो अभी हम देख चुके हैं, Young India should be related with Mahatma Gandhi, not with Bal Gangadhar Tilak. Commonweal की बात करें, कॉमन व्हील ये यहाँ पर जो है हमारा आ, सही आंसर होगा क्योंकि एनी बेसेंट इससे एसोसिएटेड थी। आ, बाकी बाल गंगाधर सॉरी बाल गंगाधर तिलक की बात करते हैं तो वो आपका केसरी से रिलेटेड है, ना कि बी आर अंबेडकर। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। अब ये B R Ambedkar independent, Bal Gangadhar Tilak Kesari, Annie Besant New India, Dadabhai Naoroji Raft Goftar. तो सही आंसर यहाँ पर क्या आएगा हमारा? Option A, B R Ambedkar independent, ये यहाँ पर एकदम इनकरेक्ट है। करेक्ट मैच क्या होगा ये ज़रा कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित क्रम में है? Annie Besant Young India, Mahatma Gandhi New India, B G Tilak Kesari, Surendranath Banerjee Maratha. मुझे लगता है तुरंत आप पहचान गए होंगे कि यहाँ पर सी जो है वो हमारा सही आंसर आएगा।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है आपसे कि निम्नलिखित में से एनी बेसेंट द्वारा निकाले जाने वाले जो दो अखबार थे वो कौन कौन से थे? तो एक तो अभी हमने देखा है कि कॉमन व्हील, दूसरा हमने देखा है न्यू इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? One and two, option A जो होगा वो सही आंसर होगा। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि कॉमन व्हील ये जो पत्र था इससे किसका रिलेशन रहा है? तो अभी हम इतनी बार देख चुके हैं, तो भाई सही आंसर हमारा क्या आएगा? एनी बेसेंट। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक जिनको कहा जाता है वो कौन है? ये विवेकानंद हैं, राजा राम मोहन राय हैं, ये रविंद्रनाथ टैगोर हैं या फिर ये दयानंद सरस्वती हैं। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी, यानी कि राजा राम मोहन राय। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये राजा की उपाधि इनको किसने दी थी, ये चीज़ मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया है भारत का पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत ये कौन था? तो बिल्कुल सही आप पहचान रहे हैं, राजा राम मोहन राय की हम बात कर रहे हैं। क्वेश्चन मैंने अभी आपसे पूछा है कि राजा राम मोहन राय को जो उपाधि मिली थी राजा की, ये किसने दी थी, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर ये किसको बोला जाता है? तो एक बार फिर आप सही आंसर की तरफ अप्रोच कर चुके हैं, सही आंसर राजा राम मोहन राय यहाँ पर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें यहाँ पर पूछा गया है कि राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था ये कौन सी थी? ये ब्रह्मो समाज थी, ये आत्मीय सभा सभा थी, ये आपका ब्रह्म सभा थी या फिर ये तत्वबोधिनी सभा थी। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी, यानी कि आत्मीय सभा। ये राजा राम मोहन राय के द्वारा एस्टेब्लिश पहला इंस्टीट्यूट था या फिर पहला पहली संस्था थी। इसके बाद आज के सेशन के आखिरी क्वेश्चन की तरफ आ चुके हैं। अब देखिए जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था उसका आंसर यहाँ पर मिल चुका है। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? तो बिल्कुल सही आप पहचाने, अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है तो आंसर क्या होगा हमारा? अकबर सेकेंड। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट सेक्शन में ये और बताइएगा कि अकबर सेकंड का टेन्योर क्या था, कब से कब तक इसने शासन किया था, ठीक है। सो अगले फिर वीडियो में मिलते हैं। बाकी प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो अभी तक कर क्या रहे हो आप लोग, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को जरूर प्रेस करो ताकि जो भी वीडियो यहाँ पर आए उसके नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। So thank you so much, have a nice day, bye bye.